गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से हाजिर हूँ और इस वीडियो में हम संगम काल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, एग्जाम में संगम काल से संबंधित कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हमने उन्हीं क्वेश्चंस को देखते हुए ये वीडियो बनाया है। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना पहुंच पहुंच सके और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलें। और यदि हमारे वीडियोज़ में आपको कोई कमी या फिर कोई गलती मिले तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम सुधार करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं संगम काल के बारे में जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनके बारे में। संगम वस्तुतः एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ सभा होता है। तमिल परंपरा के अनुसार पौराणिक समय से तीन संगम माने जाते हैं। प्रथम संगम का आयोजन वर्तमान में समुद्र में विलीन मदुरा नामक स्थान पर हुआ था। ठीक है, द्वितीय संगम अर्थात द्वितीय सभा का आयोजन कपाटपुरम अथवा अलव्य में हुआ था। तृतीय संगम का आयोजन उत्तरी मदुरा में हुआ था। संगम काल में जिस साहित्य की रचना हुई उसे संगम साहित्य कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, प्रथम संगम का आयोजन कहाँ हुआ, द्वितीय संगम का आयोजन कहाँ हुआ, तृतीय संगम का आयोजन कहाँ हुआ, संगम साहित्य किसे कहते हैं। ठीक है, तो देखिएगा, प्रथम संगम का आयोजन मदुरा में हुआ, द्वितीय संगम का आयोजन कपाटपुरम अथवा अलव्य में हुआ, तृतीय संगम का आयोजन मदुरा में हुआ। ठीक है, और संगम काल में जिस साहित्य की रचना हुई उसे संगम साहित्य कहा गया है। संगमकालीन राज्य, संगमकालीन राज्यों में सर्वप्रथम चोलों का जन्म हुआ। प्राचीन चोलों का राज्य सुदूर दक्षिण में पेनार तथा दक्षिणी बेलारू नदियों के मध्यवर्ती भाग में स्थित था। चोलों का उल्लेख सबसे पहले कात्यायन ने किया था। आरंभ में चोल राज्य की राजधानी उत्तरी मंदलूर थी, बाद में उरयूर चोलों की राजधानी बन गई। चोलों का प्रथम ऐतिहासिक शासक उख पहरे इल्लन जेत चेनी था, किंतु प्राचीन चोलों के दो ही उल्लेखनीय शासक हुए, करिकाल और काचेगणान। करिकाल ने दूसरी शताब्दी ईस्वी के उत्तरार्ध लगभग 190 ईस्वी में शासन किया था। प्राचीन पांड्य राज्य चोल राज्य के दक्षिण में कन्याकुमारी से लेकर कोरकई तक विस्तृत था। इस राज्य में मदुरै को अपनी राजधानी के रूप में स्थापित किया।
बदिम बलनवनी पांड्यों का प्रथम ज्ञात शासक माना जाता है, किंतु नेडुंजेलियन पांड्यों का प्रथम उल्लेखनीय शासक था। नालिवकोडन संगम काल का अंतिम शासक था। प्राचीन चेर राज्य में उत्तरी ट्रावनकोर, कोचीन तथा दक्षिणी मालाबार के क्षेत्र सम्मिलित थे। प्राचीन चेर राज्य की दो राजधानियां थी, वज्जि और तोंडी। उदयजेरल चेरों का ज्ञात प्रारंभिक शासक था। उसके बाद नेडुमजेरल आदन शासक बना। कुट्टुवन नेडुंजेरल का उत्तराधिकारी था। कुट्टुवन नेडुंजेरल का क्या था? उत्तराधिकारी था। उसके बाद सेन गुट्टवन चेरों का उल्लेखनीय शासक हुआ। तो देखिएगा, ये वीडियो संक्षिप्त है, लेकिन इसमें कई चीज़ें ऐसी हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं और बार-बार पूछी जाती है, इसलिए आप वीडियो को बार-बार देखें और यदि वीडियो में कोई कमी आपको लगे तो आप हमें बता सकते हैं, हम सुधार करेंगे। और इसी प्रकार से बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।